जय माता दी, जय श्री राम। काल भी उसका क्या बिगाड़े जो भक्तो महाकाली का। ओम नमो काली कपाला, देही देही स्वाहा। जय महाकाली शमशान वासिनी। जय माता दी। मैं राम भैया भगत जी, जिला गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश से आप सभी लोगों को नमस्कार, प्रणाम करता हूँ। मेरे दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि हवन वशीकरण क्या होता है और कैसे ये काम करता है। मेरे दोस्तों, हवन वशीकरण जब इस्तेमाल होता है, अगर कोई विदेश में बैठे आदमी को अगर हमें कंट्रोल में करना हो, यह सवाल बड़ा आपको सुनने में भी अजीब लगेगा, मगर मेरे दोस्तों तंत्र मंत्र से सब कुछ संभव है। अब इसको मानना या ना मानना यह आप पर निर्भर करता है। मेरे दोस्तों, षड्यंत्र रचने वाला तंत्र मंत्र का एक बहुत बड़ा गहरा राज है। षड्यंत्र रचने वाला कोई और नहीं मेरे दोस्तों, अपना ही होता है, क्योंकि अपनों को ही पता होती है कि दिल की दीवार कहाँ से कमज़ोर है। तो तंत्र मंत्र का भी यही हिसाब है मेरे दोस्तों। इसको जब भी करेगा वह आपका अपना और जो सबसे ज़्यादा क्लोज होगा वही आप पर तंत्र मंत्र का प्रयोग करेगा। क्योंकि मेरे दोस्तों, मेरे पास विदेश से भी कॉल आते हैं, जर्मनी, जापान और स्पेन, सऊदी अरब। मेरे दोस्तों, क्या हम विदेश में बैठे आदमी को अपने वश में या कंट्रोल में कर सकते हैं? जाहिर सी बात है, आपका दिमाग काम करना बंद कर देगा कि ऐसे कैसे हो सकता है। क्योंकि मेरे दोस्तों, जैसे कि तंत्र साधना में जिसके ऊपर तंत्र साधना करना हो या उसको कंट्रोल में करना हो, कोई भी, चाहे वो अच्छी शक्ति से कराना हो या बुरी से कराना हो, सबसे पहले उसका कपड़ा, जो पहना हुआ कपड़ा होता है, फोटो होता है, नाम होता है, ये सब क्यों मांगा जाता है? अगर आप आ, लोकल से हैं, सौ दो सौ हज़ार पाँच सौ किलोमीटर के एरिया में हैं, तो मेरे दोस्तों भगत, तांत्रिक, मुल्ला, मौलवी क्यों मांगते हैं कपड़ा? कि पहना हुआ कपड़ा लेते आना जी, फोटो लेते आना जी, घर की मट्टी लेके आना जी। क्योंकि जो एनर्जी होती है वह उस पर असर करने लगती है जिसका आ, उसके अंदर गंध होती है कपड़े के अंदर। मान लो आप या किसी के पास तो फोटो भी नहीं होती, तो मेरे दोस्तों बहुत से लोग नाम द्वारा करते हैं। तो हम दूर बैठे इंसान को कैसे अपने वश में कर सकते हैं मेरे दोस्तों? कम से कम उसका, क्योंकि नज़दीक होना बहुत ज़रूरी है, चाहे आपको फ़ायदा करना हो या नुकसान करना हो। अगर दुश्मन को भी आपको खात्मा करना है तो मेरे दोस्तों उसके करीब रहना बहुत ज़रूरी है। यह तंत्र साधना का सबसे बड़ा एक गहरा राज है। अगर कोई विदेश में बैठे आदमी को आपको कंट्रोल में करना है, उसका नाम, उसका पता, उसकी माँ का नाम, उसका गोत्र, तो मेरे दोस्तों, अभी एक लड़की का फ़ोन आया मेरे पास कि गुरुजी क्या हम किसी को वश में कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, अगर वह आपके नज़दीक है। क्योंकि मेरे दोस्तों, अगर आपकी उसकी बोलचाल नहीं है, बहुत दूर है, सीधी सी बात है, अगर बिजली के बोर्ड में जब करंट ही नहीं होगा तो क्या तो आप पंखा चलाओगे, क्या लाइट चलाओगे? मेरे दोस्तों, जब मान लो हमें, हम अग्नि को तो विकराल बना देंगे, मगर आम फट करके इस दुनिया में, ब्रह्मांड में कोई अग्नि पैदा नहीं कर सकता। तो वशीकरण में आपका संपर्क होना बहुत जरूरी है, जब भी वह शक्ति काम करेगी, चाहे थोड़ी बहुत ही क्यों ना हो, हेलो हाय क्यों ना हो, संपर्क में रहना बहुत जरूरी है। तो मेरे दोस्तों, हम हवन द्वारा, एक हवन होता है स्पेशल, जिसको वशीकरण हवन बोलते हैं, उसमें किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं होती, उसमें सिर्फ नाम और फोटो और उसका गोत्र, उसकी माँ का नाम। तो मेरे दोस्तों, उसका दिमाग, चाहे वो हिंदुस्तान या वर्ल्ड में किसी भी कोने में रहता हो, उसका दिमाग काम करना बंद कर देगा। शक्ति, शक्ति से काम लिया जाता है मेरे दोस्तों। अगर आपके पास शक्ति है, ताकत है, निर्भर होता है सामने वाले के ऊपर कि जिससे आप काम करा रहे हैं वह कितना ताकतवर है। तो मैंने अभी एक स्पेन वर्ल्ड में एक कोई स्पेन पढ़ता होगा, वहाँ मैंने काम किया, सफल हुआ रहा हूँ मेरे दोस्तों। और अभी एक जिस लड़की का मैं काम करने जा रहा हूँ, उनने बहुत ही अच्छा मेरे से एक सवाल किया, क्या गुरुजी ये बताइए, जब बहुत से लोग कहते हैं जी सात समुंदर पार इस चीज़ का असर नहीं चलता, तो शक्ति कैसे काम करेगी? मेरे दोस्तों, जिस भगत के पास जवाब ही नहीं है, ज्ञान ही नहीं है, शक्ति ही नहीं है, तो आपको क्या संतुष्ट करेगा? तो मेरे दोस्तों, मुझे उसका सवाल बड़ा अच्छा लगा। मेरे दोस्तों, मैंने कहा आप हिंदू धर्म से हैं? वो वहाँ जर्मनी में रहती है लड़की। कह लीजिए बिल्कुल, मैं कोलकाता की रहने वाली हूँ। तो ये बताइए कि हनुमान जी ने, हनुमान जी सात समुंदर पार कैसे पहुंच गए? दोस्तों, उसका दिमाग काम करना बंद कर दिया, वो चुप हो गई। हनुमान जी सीता जी से कैसे मिलने चले गए श्रीलंका? तो मेरे दोस्तों, सब कुछ संभव है, मगर तंत्र मंत्र में षड्यंत्र रचने वाला, आपको नफा नुकसान देने वाला कोई और नहीं, अपना ही होता है। क्योंकि अपने को ही पता होती है कि दिल की दीवार कहाँ से कमजोर है, घर का बेदी लंका ढाए। तो मेरे दोस्तों, दूर बैठे इंसान को भी हम अपने कंट्रोल।